खबर गाओं की हो या किसान की, महिला की हो या सफल इनसान की, हर अच्छी खबर दिखाएगा ग्रामी न्यूज ग्रामी न्यूज यूज्टीूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और डाल आइकन दबाए पाकिस्तान में भासी की सजा का सामना कर रहे कुल भूशर जाधव के मामले में अंतरास्ट्रिय न्याय अदालत ICJ में भारत और पाकिस्तान के बीच दलीले चल रही हैं ये सुनवाई चार दिन तक चलेगी पहले चरण में भारत और पाकिस्तान को दलीले रखने के लिए तीन तीन घंटे का वाक्त दिया गया है। भारत की तरफ से मशूर वकील हरीश सालवे पाकिस्तान का जूट सब के सामने रख रहे हैं। किटी अल्षी अपिसी के लिए मよろしく creating प्रा५ है प्रिसारे थे लेे wam संटाने अनि के सामने में। ले बवसर अन पाकिस्तान कर्स्तान का अमजय थाधने का अशूपरी आधने डहे टूआख झाझारे मीनदिकन लूफ्सान। hopelessly fails to satisfy even minimum standards of due process. And being violative of Article 36 of the Vienna Convention, it should be declared unlawful. Jadav's continued custody without consular access should be declared unlawful.